अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to cooking with Alshifa. आज ना मैं आप लोगों के साथ mango ice cream की recipe share करूंगी। वैसे मैंगो का सीज़न चल रहा है और मैंगो के सीज़न में mango ice cream ट्राई ना किया जाए ऐसे तो हो ही नहीं सकता, तो इसलिए मैं आज ये recipe आप लोगों के साथ share कर रही हूँ। तो चलिए बिना कोई देर के देख लेते हैं mango ice cream कैसे बनाया जाता है।
आप सबको अगर मेरी वीडियोस पसंद आती है तो वीडियो पर एक लाइक कर दीजिए और जो न्यू है मेरे चैनल पर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिए मेरे आने वाले सारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो यहाँ पर मैंने एक बोल ले लिया, इस पर मैं ऐड कर रही हूँ व्हिपिंग क्रीम। यहाँ पर मैंने 200 ग्राम जितना व्हिपिंग क्रीम लिया है और इसे अब हम बहुत अच्छे से व्हिप कर लेंगे। अगर आपको व्हिपिंग क्रीम ना मिले तो मार्केट में व्हिपिंग क्रीम पाउडर भी अवेलेबल है, आप वो ले सकते हो। तो हमें इसे बहुत अच्छे से व्हिप करना है। देखिए हमारा जो क्रीम है वो ऑलमोस्ट व्हिप हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे कंडेंस मिल्क। तो यहाँ पर मैंने ना डेढ़ सौ ग्राम जितना कंडेंस मिल्क लिया है। तो आप कंडेंस मिल्क के जगह पर शुगर भी, शुगर पाउडर भी ले सकते हो और आपके ऊपर डिपेंड है आपका मतलब मैंगो कितना ज़्यादा मीठा है या फिर कितना ज़्यादा खट्टा है, तो उस पर डिपेंड होता है आप कितना शुगर ले सकते हो या फिर कितना ना ले सकते हो। तो हमने कंडेंस मिल्क के साथ भी उसे बहुत अच्छे से व्हिप कर लिया है व्हिपिंग क्रीम को। तो इस पोजीशन में हम ऐड कर देंगे मैंगो। यहाँ पर मैंने साढ़े सात सौ ग्राम जितना मैंगो लिया था ना, तो उसे मैंने छिलका निकाल के, गुठली निकाल के फिर मिक्सी में ना इसे स्मूथ सा एक पेस्ट बना लिया। तो अब हम इसे भी बहुत अच्छे से व्हिप कर लेंगे। तो देखिए हमने क्रीम, मैंगो और कंडेंस मिल्क को बहुत अच्छे से व्हिप कर लिया है। तो अब हम इसे एक एयर टाइट कंटेनर में ट्रांसफ़र कर लेंगे, ठीक है। देखो तो मैं यहाँ पर एयर टाइट कंटेनर में इसे ट्रांसफ़र कर रही हूँ और इसे ओवरनाइट के लिए फ्रीज़र में रख देंगे। आप चाहो तो सात से आठ घंटा भी रख सकते हो, पर ओवरनाइट के लिए रिज़ल्ट अच्छा होता है। तो नेक्स्ट मॉर्निंग देखिए मैंने ओवरनाइट के लिए इसे फ्रीज़र में रखा था नेक्स्ट मॉर्निंग। बट एक बात है बताऊँ, मैंने ना बहुत ढूंढा आइसक्रीम स्कूप पर मुझे मिला नहीं। फिर मैंने सोचा चम्मच से काम चला लेती हूँ, पर चम्मच से मैंने ना वो आइसक्रीम को निकालने गई, पर थोड़ा सा ही बस निकला ऐसे। फिर मैंने बहुत मेहनत की यार, बहुत ज़्यादा मेहनत की इसे निकालने के लिए। वैसे तो ऐसे ही निकल जाता है, पर आप लोगों को दिखाना था ना, इसीलिए बस इस तरह से मैं थोड़ी बहुत कोशिश करती रही ताकि अच्छे से निकल जाए। फिर जाके फाइनली मेरी जो आइसक्रीम बोल थी वो भर गया। तो इसके लिए एक लाइक प्लीज़। हाँ देखा कितनी आसानी से बन गया ना mango ice cream. वैसे mango ice cream को बोल में निकालने के लिए मैंने जितना मेहनत किया ना, उसके लिए प्लीज़ यार लाइक कर दो, share कर दो। जो न्यू है मेरे चैनल पर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और ऐसे ही मुझे मेरे साथ देते रहो, प्यार देते रहो, दुआ में याद रखो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही ज़बरदस्त recipe के साथ। तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़।